हेलो फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले बता दूँ सभी स्टूडेंट्स को कि ये आखिरी मौका है आपके पास, ये लास्ट चांस है फ्रेंड्स। अगर इसको आप मिस कर देते हैं तो इस बार जो है आपका एडमिशन नहीं होगा। इसलिए कहते हैं फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक देखा कीजिए। जो बच्चे, जी हाँ फ्रेंड्स, चैलेंज है मेरा कि जो जो बच्चे मेरा वीडियो को लगातार देख रहे हैं फ्रेंड्स, उनको जो है एडमिशन अब तक कॉलेज में मिल चुका है, उनका एडमिशन भी हो चुका है। लेकिन वैसे छात्र जो मेरा जो है वीडियो नहीं देखते फ्रेंड्स, अभी तक उनका जो है एडमिशन नहीं हो पाया है। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा फ्रेंड्स। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगने वाला है इस पर फ्रेंड्स। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स। वीडियो बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, ठीक है। तो चलिए हम लोग डायरेक्ट फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं और चैनल को फ्रेंड्स बार बार कहते हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ये ऑफिशियल नोटिस है फ्रेंड्स, अपने मन से हम कुछ भी नहीं कहेंगे, ठीक है। यह आज ही आया है फ्रेंड्स बोर्ड की तरफ से और यह ऑफिशियल नोटिस है। सबसे पहले आप यहाँ से पढ़ सकते हैं कि सबसे फर्स्ट नंबर पे आप यहाँ से देख सकते हैं कि मैट्रिक या समकक्ष परीक्षा का, सबसे पहले यहाँ पे दिखाया गया है कि मैट्रिक का या फिर समकक्ष परीक्षा का मूल प्रवेश पत्र क्या लगने वाला है फ्रेंड्स। यहाँ पे मूल प्रवेश पत्र लगने वाला है, एडमिट कार्ड लगने वाला है मैट्रिक का। उसके बाद जो है मूल अंक पत्र यहाँ पे लगेगा, ठीक है, ओरिजिनल मूल मतलब कहने का मतलब फ्रेंड्स ओरिजिनल, ठीक है फ्रेंड्स। ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, ये आखिरी वीडियो है, इसके बाद जो है अपना जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसको जुटाने में लग जाइएगा, ठीक है। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, मूल औपबंधिक प्रमाण पत्र, ठीक है, मूल या औपबंधिक प्रमाण पत्र, ठीक है फ्रेंड्स, जिसमें जन्मतिथि का प्रमाण हो, इसके लिए, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला वीडियो में फ्रेंड्स आपको बताएंगे, अगला वीडियो में भी आपको बताएंगे कि कैसे बच्चों का, ठीक है, कितना रैंक वाले बच्चों का जो है, कैसे नहीं फ्रेंड्स, कितना रैंक तक वाले बच्चे का जो है पहले एडमिशन होगा। अगला वीडियो में इसी पे आने वाला है कि कैसे स्टूडेंट्स का पहला एडमिशन होगा, पहले किनको बुलाया जाएगा वहाँ। अगला वीडियो इसी पर होगा, इसीलिए सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। अगला वीडियो इसी बनाएंगे कि किनका जो है काउंसलिंग पहले होगा, किनका एडमिशन पहले होगा mop up round में, ठीक है। यहाँ पे चलते हैं हम लोग, डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा का मूल प्रवेश पत्र, एडमिट कार्ड लगेगा जो आप एग्जाम दिए थे उसका, ठीक है। उसमें लगाया गया फोटोग्राफ की छः अतिरिक्त प्रतियां, ठीक है फ्रेंड्स, छः फोटोकॉपी यहाँ पे कर रहा है, थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं ताकि आपको भी क्लियर दिखे। उसके बाद मूल जाति प्रमाण पत्र लगेगा, ठीक है, मूल आवासीय प्रमाण पत्र पे लगेगा फ्रेंड्स। उसके बाद चरित्र प्रमाण पत्र भी लगेगा, यहाँ पे देख सकते हैं। विवरण पुस्तिका एक और दो में, ठीक है फ्रेंड्स। आगे देखते हैं, देखिए जहां लागू हो, ध्यान देखिए जहां लागू हो, जैसे कि एस एम क्यू वाले जितने भी छात्र हैं, ठीक है, सर्विसमैन कोटा के छात्र हैं तो उनको ये भी लगेगा फ्रेंड्स, ठीक है। कोई अगर ई डब्ल्यू एस में आते हैं तो उनको ई डब्ल्यू एस का भी फ्रेंड्स प्रमाण पत्र यहाँ पे आपको देना होगा। अगर कोई डिसेबल कोटा में आते हैं, मतलब विकलांग कोटा के कोई होंगे तो उनको भी फ्रेंड्स अलग से उनका जो है प्रमाण पत्र देना होगा, ठीक है। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, आगे इसमें क्या दिया गया है, ठीक है, ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, तभी जो है आपको कोई गलती नहीं होगा, नहीं तो एक भी स्टेप को आप मिस करते हैं तो आप बहुत दूर हो जाएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ से देख सकते हैं कि कॉपी ऑफ आधार कार्ड, ठीक है, आप समझ गए होंगे कि आधार कार्ड का यहाँ पे फोटो कॉपी लगने वाला है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दूसरे नंबर पे डी सी सी पी के लिए ऑनलाइन किए गए एप्लीकेशन फॉर्म के पार्ट ए और पार्ट बी की हार्ड कॉपी लगेगा, ठीक है। जब आप एप्लीकेशन फॉर्म किए थे फ्रेंड्स, ऑनलाइन किए थे, पार्ट ए और पार्ट बी का जो है हार्ड कॉपी भी यहाँ पे लगेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिखाते हैं आपको, उसके बाद क्या कहता है रैंक कार्ड, अभी भी ऑप्शन है फ्रेंड्स, आप जाकर रैंक कार्ड डाउनलोड कर लीजिएगा अगर नहीं किए हैं तो। रैंक कार्ड यहाँ पे लगने वाला है। उसके बाद जो है वेरिफिकेशन स्लिप लगेगा, ठीक है, वेरिफिकेशन स्लिप जांच पर जिसको कराता है, ठीक है। In two copy as downloaded along with biometric form in one copy, ठीक है, बायोमेट्रिक फॉर्म के साथ लगना फ्रेंड्स। काउंसलिंग के समय साथ लाना अनिवार्य है, ठीक है, काउंसलिंग के समय इसको साथ लाना जो है अनिवार्य होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे जो टॉपिक यहाँ पे बताएंगे फ्रेंड्स नीचे, ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, ये कोई नहीं आपको बताएगा फ्रेंड्स, देख लीजिएगा, ये ऑफिशियल नोटिस में है, पढ़ के आपको बताते हैं क्या दिया गया है, ठीक है। यदि उम्मीदवार का किसी polytechnic संस्थान में नामांकन हो चुका है, कहने का मतलब है वैसे स्टूडेंट्स अगर जिनका किसी भी कॉलेज में एडमिशन हो चुका है तो नामांकन शुल्क जमा करने की मूल रसीद एवं वेरिफिकेशन स्लिप अथवा उस संस्थान के प्राचार्य से इस आशय का प्रमाण पत्र की उम्मीदवार उस polytechnic संस्थान का बोनाफाइड छात्र है। कहने का मतलब यह है कि जो आप फ्रेंड्स जमा किए थे नामांकन शुल्क एडमिशन फीस, उसका जो है मूल रसीद लाएगा वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं आशा कर रहा हूं कि आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। उसके बाद उसके बाद देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। सभी मूल प्रमाण पत्र उस polytechnic संस्थान के कार्यालय में जमा है, ठीक है, आपका फ्रेंड्स वहां पे तो जमा होगा। प्राचार्य के प्रमाण पत्र में उम्मीदवार का दो हज़ार इक्कीस का रोल नंबर, मेधाक्रम व कोटि जिसके अंतर्गत उसका नामांकन हुआ है उसका भी उल्लेख रहना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। आगे देखते हैं, यहाँ पे देखिए अगला जो है टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं अगला टॉपिक क्या कहता है। यहाँ देखिए कि आरक्षण लेने, आरक्षण के लागू प्रावधानों के अनुसार आरक्षित वर्गों के जो उम्मीदवार सामान्य कोटि, कहने का मतलब है जो अनरिजर्व में है, यूआर की मेधा सूची में सम्मिलित है, उनके रोल नंबर उनके रोल नंबर कोटि की मेधा सूची में तथा साथ ही उनकी जो है संबंधित आरक्षित कोटि की मेधा सूची में भी अंकित है। ऐसे उम्मीदवारों को नियमानुसार यह सुविधा रहेगी कि वो संस्थान पाठ्यक्रम के चुनाव के समान कोटि के मेधा क्रमांक काउंसलिंग साक्षात्कार में अपनी आरक्षित कोटि का लाभ जो है स्वेच्छा अनुसार ले सकते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि कोई अगर फ्रेंड्स कोई मान लीजिए यूआर है, ठीक है, अब इसके साथ साथ कोई अगर एससी है, कोई एसटी है, तो इसका कहने का मतलब सीधा साधा यह है कि उसका इसका भी लाभ मिलने वाला है। अगर कोई एससी का है, कोई एसटी का है, कोई ओबीसी का है, कोई ईबीसी का है, तो इसका भी फ्रेंड्स उसका जो है लाभ मिलेगा, ठीक है। आगे देखते हैं आगे इसमें क्या दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए, अतः आरक्षित कोटि वैसे अभ्यर्थियों को समान कोटि की मेधा सूची में शामिल है, उनको अपने जो है मेघा मेधा क्रम के अनुसार निर्धारित तिथि को काउंसलिंग हेतु आना अनिवार्य है, अन्यथा उनके मेधा क्रम के नीचे के मेधा क्रम वाले अभ्यर्थियों की सीटें आवंटित की जाएगी, ठीक है। इसके लिए वे स्वयं जिम्मेदार होंगे। इसका कहने का मतलब ये है कि जब आपको वहाँ पे बुलाया जाएगा, ठीक है, आपको जब बुलाया जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है, रैंक के हिसाब से, तो आपको यहाँ पहुँचना जो है अनिवार्य है, नहीं तो आपके बाद वाले स्टूडेंट्स का एडमिशन हो जाएगा और उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए फ्रेंड्स आपको वहाँ पे टाइम पे पहुँचना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं आशा करता हूँ कि आप इन सारे बातों को समझ गए होंगे। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, वहाँ पे आपको सोल्यूशन दिया जाएगा। Thanks for watching.